इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे टैब सुक्राल के बारे में और सीरब सुक्राल के बारे में आज कल मार्केट में सुक्राल ओ के नाम से भी आया है इसका कंपोजिशन होता है सुक्राल फेट वीडियो के end तक बने रहे ताकि आपको सुक्राल फेट के बारे में पूरी जनकारी प्राप्त हो सके तो आप अगर हमारे चैनल पे नई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो दोस्तो आए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सुक्राल फेट ये दवा गेस्ट्रिक अलसर और ड्यूडेनल अलसर के ट्रीटमेंट में यूज किया जाता है ये दवा लोकल प्रोटीन और प्रोलिटिक जैसे की पैपसीन के साथ मिलकर अलसर और घाव की उपर एक परत यानि की प्रोटेक्टिब लेयर पैदा करता है इस तरह पैप्टिक अलसर ठीक होने का काम और भी आसान हो जाता है इसके अलावा सुक्राल फेट दवा का यूज रिफ्लेक्स औस्योफेगाइटिस का केस में यूज किया हो जाता है अब जानते हैं डोज ओप सुक्राल फेट गैस्ट्रिक या डियोडेनल अलसर के केस में वन गराम दीन में TDS यानि की तीन बार दो गराम बीडी दे सकते हैं ये दवा हर वक्त एमपटी स्टोमेक खाना खाने के एक गंटा पहले खाना पढ़ता है इलाज 4-8 सपता चलता है और जोर्रक पढ़ने पर 8-12 सपता रिफलेक्स ओइसोफेगाटीस के केस में वन गराम दीन में 4 बार 6-8 सपता तक दिया जाता है इन सब केस में एंटासीड दिया जा सकता है लेकिन सुक्राल फेट खाने से पहले और आदे घंटे के अंदर नहीं दिया जाएगा प्रिकाउशन इसका कुछ खास साइड इफेक्ट देखा नहीं गया है लेकिन कभी-कभी पेट सकत हो जाता है एब्डोमेनल डिसकंफर्ट होता है नोसिया इसकिन, क्रैस, मुह सुखना, सर चक्कर ये सब भी हो सकता है टेटरसाइकलीन और सेमी टीडिन के साथ सुक्राल फेट नहीं दिया जाता है और अगर दिया भी जाए तो दो घंटे के अंदर नहीं देना जाएगा किड़नी में खराबी रहने पर ये दवा सावधानी के साथ और कम क्वांटिटी में देना जाएगे प्रेगनेंसी में नहीं देना है चिल्ड्रेन को सावधानी से दिया जा सकता है तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं फिर एसे ही अगले वीडियो में वीडियो आपको हमारी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले